नमस्कार साथियों, धन कमाने के हालांकि बहुत अलग-अलग प्रकार के कॉम्बिनेशन चार्ट में कहे जाते हैं, लेकिन अभी हम जैसे हम सीख रहे हैं तो पहला जो prosperity के लिए, wealth के लिए हम जो सूत्र देखते हैं तो हम ये देखते हैं भी क्या लग्नेश दूसरे भाव के स्वामी के साथ, चौथे भाव के स्वामी के साथ, पांचवें भाव के स्वामी के साथ या नवे भाव के स्वामी के साथ, दसवें भाव के स्वामी के साथ या ग्यारहवें भाव के स्वामी के साथ, अगर इनके साथ लग्नेश का संबंध बन जाता है तो वो wealth एंड prosperity के लिए उसको ग्रीन सिग्नल मिल गया है। हालांकि बहुत चार्ट ऐसे भी आपने सीखे होंगे जहां लग्नेश के छठे भाव में, आठवें भाव में या बारहवें भाव में बैठने पर भी वो कुछ ऐसा धन विरासत में प्राप्त कर लेता जो उसने कमाया ही नहीं है। लेकिन फिर भी हम एक जो हमारे सामान्य जो थंब रूल है वो क्या देखते हैं, माना आप सीख रहे हैं, अभी आपने चार्ट देखा किसी का तो कहेंगे अरे ये तो बहुत बढ़िया चार्ट है, क्योंकि लग्नेश का संबंध दो, चार, पांच, नौ, दस, ग्यारह भावों से है। तो इस प्रकार ये पहली सीढ़ी wealth एंड prosperity की दृष्टि से मानी जाती है। आपको हजारों एक्सेप्शनल मिलेंगे, लेकिन जो सही तरीका है wealth का, prosperity का, उसमें धन भाव, माता भाव, पिता का धन, माने नवम भाव से जब द्वितीय चलते हैं तो दशम भाव, और आय भाव यानी ग्यारहवां भाव, तो इस प्रकार ये ये भाव शामिल हो जाते हैं, यानी लग्नेश का संबंध इन इन भावों से हो जाता है। तो ये पहली सीढ़ी हमने पार कर ली और अच्छा है जातक अपने लिए, wealth के लिए अच्छा है, prosperity के लिए अच्छा है। धन्यवाद।